एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे Mummas and babies में। फ्रेंड्स, आज जो टॉपिक मैं आपके लिए लेके आई हूँ वो है कि babies का इम्यून सिस्टम हम कैसे इंक्रीज़ करें, यानी कि babies का इम्यून सिस्टम कैसे बढ़ाएं ताकि उसे बहुत सारी बीमारियों से बचा सकें। आपने अपने घरों में देखा होगा जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं वो बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हैं। कई बच्चे तो होते हैं जो हर महीने से ही बीमार पड़ जाते हैं, जैसे कभी किसी को लूज़ मोशन हो रहा है बेबी को, कभी कॉन्स्टिपेशन हो रहा है, थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ कोल्ड हो रहा है, खांसी हो रहा है, जुकाम हो रहा है। फिर आपका बच्चा जैसे 1 साल से बड़ा है उसको भी बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस हो रहे हैं, फीवर हो रहा है, कभी बेबी को लूज मोशंस हो गए, पेट खराब हो गया। तो ये जो प्रॉब्लम्स होती है वो बहुत फेस करनी पड़ती हैं। तो फ्रेंड्स, इनमें बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो होती हैं बेबी का जब इम्यून सिस्टम वीक होता है, यानी कि उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता जब वीक होती है तब भी बेबी को इस तरह की प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ती हैं। तो आप ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आप अपने घर में करो या बेबी के साथ करो तो बेबी को इस तरह के बहुत सारी बीमारियों से हम बेबी को बचा सकें। तो फ्रेंड्स, मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल रिक्वेस्ट करती हूँ, आज भी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप मेरे चैनल Mummas and babies को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कोई क्वेरी हो तो कमेंट कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन हिट करना ना भूलिएगा क्योंकि इससे आपको मेरे आने वाले नए वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम आते हैं हमारे टॉपिक पे। तो अब हमें क्या क्या करना है, कौन कौन सी प्रिकॉशंस रखनी है कि ये चीज़ें हमारे बेबी के साथ नहीं हो। जी हाँ, तो सबसे पहले जो हमें चीज़ फॉलो करनी है कि जैसे ही आप मम्मा पापा बने हो नया और आपके घर में नया मेहमान या बेबी आया है, तो आपको सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है कि बेबी को 6 महीने तक ओनली ब्रेस्ट फीड पे ही रखना है। जी हाँ, 6 महीने तक exclusive breast feeding is necessary, ये मान लो वो बिल्कुल मैंडेटरी होनी चाहिए। 6 महीने तक बेबी को किसी भी तरह का कोई और चीज़ ना दें, चाहे कोई लिक्विड हो, कोई किसी तरह का खाना हो, पानी हो। जैसे घरों में बोलते हैं बेसिकली कि बच्चों को पानी तो पिला दो, जी नहीं, काउ मिल्क हो, फार्मूला मिल्क हो, अगर आपके ब्रेस्ट मिल्क आ रहा है, सप्लाई सही हो रही है ममा की, तो आप 6 महीने तक अपने बेबी को ब्रेस्ट फीडिंग पे ही रखें। इससे बेबी का इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा हो जाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होती है। बेबी को छोटी छोटी प्रॉब्लम्स जो 6 महीने से छोटे बच्चों को होती है बहुत सारी, आपने देखा होगा 2-4 दिन में ब्रेस्ट फीड कराती है मम्मा, लूज मोशंस हुए हैं, अपने आप ठीक हो जाते हैं। और हाँ, कोई छोटी मोटी आप उसके साथ होम रेमेडीज़ दे दें, मैं ये नहीं कहती, लेकिन हाँ अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप डॉक्टर के पास जाएं, अदरवाइज़ आप ब्रेस्ट फीड कराएं, आपकी बेबी का इम्यून सिस्टम इससे बहुत अच्छा हो जाएगा। दूसरी चीज़ जो आपको फॉलो करनी है वो है कि आप बेबी की साफ़ सफाई का बहुत ध्यान रखें। आप शुरू से ही अपनी बेबी को इस तरह की आदतें लगाएं, जैसे कि छोटा बच्चा है, जैसे ही बच्चा समझने लगता है, 1 साल के आसपास होता है, आप उसकी आदत लगाएं कि हाथ धुला के ही, हैंड वॉश करा के उसके मुंह के पास लेके जाएं, जिससे बेबी को ये फील हो कि उस धुले हाथ से ही वो कुछ खाए। जैसे उसके हाथ में आप कुछ दो, उससे पहले बेबी के हैंड वॉश कराओ, यानी कि उसके हैंड क्लीन कराओ। इससे बेबी को शुरू से ये आदत हो जाएगी कि वो हाथ धो के ही कोई चीज़ खाएगा। इससे भी आपने देखा होगा बहुत सारे फंगल इन्फेक्शंस, बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं जो हाथ धो के बच्चा खाता है तो उससे ही भी बच्चे को नहीं होते हैं। तीसरी चीज़ जो हमें फॉलो करनी है, दूसरी चीज़ वैसे बताया साफ़ सफाई का ध्यान रखना है, तीसरी चीज़ जो हमें फॉलो करनी है वो है कि आप बेबी की साफ़ सफाई का बहुत ध्यान रखें। आप बेबी की प्रॉपर नींद का ध्यान रखें, यानी कि बच्चे भरपूर नींद लें। आप ये ध्यान रखें, जब बच्चा छोटा है तब से लेके बच्चा बड़ा हो तब तक आप ध्यान रखें बेबी को कितने घंटे में नैप लेनी है। जैसे कि सब Mummas को पता होता है, अगर आपका बेबी 6 महीने से छोटा है तो वो हर 2 घंटे में उसे नैप लेना होता है। तो अगर बच्चा खेल भी रहा है 2 घंटे तक तो आप ध्यान रखें कि बच्चे को 2 घंटे हो गए, आप उसे थोड़ा सुलाएँ। रात में भी बच्चे को पेट भर के दूध पिए, आप भी ब्रेस्ट फीड करा रही हैं तो पेट भर के, अगर बच्चा उससे बड़ा है खाना खा रहा है तो उसको रात को ढंग से सॉलिड दे रहे हो, सेमी सॉलिड दे रहे हो, अच्छे से खिलाओ। बच्चा जितनी अच्छी नींद लेगा उतनी ही ज़्यादा उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी और उसको संक्रमण का खतरा उतना ही कम होगा। तो तीसरी चीज़ हो गई कि बच्चे को आप प्रॉपर नींद दिलाएं। चौथी चीज़ जो आपको बच्चे के साथ करनी है वो है कि आप शुरू से बच्चे को, जैसे आपका बच्चा 6 महीने से ऊपर होता है, आप बच्चे को फ्रूट्स ज़्यादा दीजिए, ग्रीन वेजिटेबल्स ज़्यादा दीजिए, क्योंकि फ्रूट्स और ग्रीन वेजिटेबल्स होते हैं उनमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा होती है जो बच्चे को बहुत ज़रूरी होती है। अगर बच्चा शुरू से ही फ्रूट्स और ग्रीन वेजिटेबल्स खाएगा तो ऑटोमेटिकली उसका इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा रहेगा और उसको रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी रहेगी, उसको संक्रमण का खतरा उतना ही कम होगा। तो आप बच्चे को फ्रूट्स और ग्रीन वेजिटेबल्स उसकी डाइट में शामिल ज़रूर करें। नेक्स्ट चीज़ जो हमें फॉलो करनी है इसमें वो है कि आप देखिए, मैं आपको बताती हूँ कि बच्चे को जैसे छोटी सी प्रॉब्लम हो गई तो आप बच्चे को तुरंत ही डॉक्टर के पास लेके ना भागे। जैसे कि बच्चे को हल्के से रैशेस हो गए, ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। लेकिन मैं ये कहूँगी देखिए मैं आपको बताती हूँ कि बच्चों के अंदर 80% जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो होती हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शंस की वजह से, और जो एंटीबायोटिक हम बच्चे को देते हैं या बड़े जो भी लेते हैं वो होती हैं वायरस के लिए। तो एंटीबायोटिक्स का यूज़ आप बच्चे के साथ कम से कम करें। अगर आपके बच्चे को छोटी सी प्रॉब्लम है, लूज मोशंस हो रहे हैं, खांसी जुकाम हो रही है, छोटा बच्चा, तो आप छोटी मोटी होम रेमेडीज ट्राई करें 3 दिन तक। अगर 3 दिन नहीं तो कम से कम 1 या 1.5 दिन तक करें। अगर बच्चे को उससे रिलीफ मिल रहा है तो आप देखना 80% बच्चा अगर 6 महीने से छोटा है, 1 साल से छोटा है तो उसको उसी से रिलीफ मिल जाएगा। और अगर बच्चे को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो ही आप डॉक्टर के लेके जाएँ, अदरवाइज़ छोटे बच्चे को आप ज़्यादातर एंटीबायोटिक से दूर रखें।
चौथी नेक्स्ट चीज़ जो मैं आपके सामने डिस्कस करूंगी वो है कि बच्चे को आप शुरू से ही एक्सरसाइज करने की आदत डालें। जी हाँ, अगर आपका बच्चा छोटा है, यानी 1 साल का होने वाला है, 1 साल से बड़ा है, 1.5-2 साल का है, तो आप उसकी इस तरह से दिनचर्या सेट करें, रूटीन सेट करें कि बच्चे को कम से कम वो अपने उसको ये चीज़ वो नोटिस करे कि उसको वो एक्सरसाइज कर रहा है। बच्चे को शुरू से वॉक कराइए, योगा अगर घर में कोई करता है तो उसके साथ उसको बच्चे को घुमाइए, बच्चे को थोड़ा योगा करना सिखाइए। बच्चा अगर शुरू से ही अगर एक्सरसाइज करना सीख जाएगा तो वो उसकी नॉर्मल लाइफ स्टाइल में शामिल हो जाएगा और उससे भी बच्चे का इम्यून सिस्टम बहुत अच्छा रहेगा, वो उसकी इम्यूनिटी उससे बढ़ाएगा और रोग प्रतिरोधक क्षमता बच्चे की उतनी ही अच्छी बढ़ेगी। नेक्स्ट चीज़ जो हमें फॉलो करनी है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है आपको स्मोकिंग एरिया वाले में जोन में बच्चे को नहीं लेके जाना है। जी हाँ, चाहे आप कोई भी स्मोक कर रहा है तो आप प्लीज़ छोटे बच्चे को, जितना छोटा बच्चा है उसको स्मोक करने वाले से उतना ही ज़्यादा खतरा है, आप बच्चे को दूर रखें। अगर आपके घर में कोई स्मोक करता है तो आप बच्चे को जब वो स्मोक करते हैं तो आप उनसे बोले प्लीज़ आप थोड़ा जैसे बच्चे को दूसरे रूम में ले जाएँ, दूसरी जगह ले जाएँ। बच्चे को आप स्मोकिंग एरिया से जितनी दूर रखेंगी बच्चे के लिए वो उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि बच्चे के फेफड़ों के लिए स्मोक का जो धुआं है वो बिल्कुल सही नहीं रहता, बच्चे की पूरी बॉडी के लिए उसके सांस के साथ जाता है तो अच्छा नहीं रहता। इसलिए बच्चों को स्मोकिंग एरिया वाले जोन से दूर रखें, स्मोक करने वाले लोगों से दूर रखें। घर में भी कोई स्मोक करता है तो आप उनको भी स्मोक करते टाइम बच्चे से दूर रखें। तो ये कुछ फैक्टर थे जो अगर आप अपने डेली रूटीन में फॉलो करेंगी अपने बच्चे के साथ तो देखना बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं जो बच्चों को छोटी छोटी है वो होंगी ही नहीं और बच्चे का इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रॉन्ग होगा। तो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें हैं, मैं इसके अलावा और भी आपको वीडियोस लाती रहूँगी इसी तरह के। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मैं बहुत ही जल्दी मिलती हूँ आपसे नई वीडियो के साथ। Thank you.